हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel jeet technical education में। फ्रेंड्स, इस वीडियो में आपको Allahabad University के main campus समेत उसके जो भी मुख्य एफिलिएटेड कॉलेज हैं, जैसे आपका इलाहाबाद डिग्री कॉलेज हो गया, चौधरी महादेव प्रसाद डिग्री कॉलेज हो गया, ईश्वर शरण डिग्री कॉलेज हो गया, इसके अलावा हो गया आपका जगत तारन गर्ल्स डिग्री कॉलेज, तो इसके हम काउंसलिंग अपडेट की बात करेंगे। और जो आपकी कट ऑफ है, कट ऑफ तो मैंने आपको पहले ही बता दिया था, कल शाम को बता दिया था, और आज जो है 24 तारीख की काउंसलिंग होनी है। बाकी 25 तारीख की जो आपकी कट ऑफ है शाम तक जो है जारी होंगी, तो मैं आपको लगभग 6 से लेकर 7 बजे के बीच में जो भी कट ऑफ आ जाएंगी उन सभी कट ऑफ के बारे में, चाहे main campus की हो या फिर एफिलिएटेड कॉलेज की, सभी का अपडेट मैं एक वीडियो में करके जो है दे दूंगा। उसके अलावा इस वीडियो में आपको एक चीज़ और बताने वाला हूं कि आप जो है सीट्स का एनालिसिस कैसे कर पाएंगे, क्योंकि काफ़ी लोग कमेंट बॉक्स में ये कमेंट करके पूछते हैं कि मैं फला कैटेगरी से हूं और अब मेरी कट ऑफ जारी होगी या नहीं जारी होगी। तो मैं आपको बता दूं कि सीट जो है आप कैसे एनालिसिस कर पाएंगे, जिससे कि आपको एक अनुभव लग जाएगा कि अब हमारी जो है नेक्स्ट कट ऑफ जारी होगी या नहीं जारी होगी। तो इसलिए वीडियो को ध्यान से अंत तक ज़रूर देखिएगा, और साथ ही मेरे चैनल पे नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लीजिए ताकि आने वाली नई वीडियो की जानकारी आपको मिल सके सबसे पहले। तो चलिए शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आपको पता होगा कि main campus में जो आपकी अभी हाल में जो काउंसलिंग चल रही है वो है बीएससी होम साइंस की। बीएससी होम साइंस की काउंसलिंग जो है आज 24 तारीख से, और आज से जो है इसका चॉइस फिलिंग और अपलोडिंग डॉक्यूमेंट का प्रोसेस आज से जो है उसका शुरू हो चुका है। अगर आप बीएससी स्टूडेंट हैं, यानी कि बीएससी होम साइंस के स्टूडेंट हैं, तो आज की काउंसलिंग प्रक्रिया में आप प्रतिभाग ले सकते हैं। इसके ऊपर मैंने आपको वीडियो भी बना दिया, इसके कट ऑफ के भी बारे में मैंने बता रखा था। बाकी इसके अलावा अभी तक कोई नया जो है अपडेट नहीं आया है, ना तो इलाहाबाद डिग्री कॉलेज के ऑफिशियल साइट पे और ना ही A U Pravesh twenty twenty dot com की Official Website पे ही कोई अपडेट आया है। तो जैसे ही कोई अपडेट आएगा आपको नेक्स्ट वीडियो में यानी कि शाम तक जो है सारी अपडेट जो है प्रोवाइड कर दी जाएगी। उसके बाद अब हम बात कर लेते हैं अब हम बात कर लेते हैं अगर इलाहाबाद डिग्री कॉलेज की, जो कि यूनिवर्सिटी ऑफ इलाहाबाद का एक एफिलिएटेड कॉलेज है, तो इसकी जो कट ऑफ जारी हुई थी कल, थोड़ा जब मैंने वीडियो डाल दिया था उसी के जस्ट तुरंत बाद जारी हुई थी, तो इसलिए मैंने उस वीडियो में उस कट ऑफ को नहीं जो है मेंशन कर पाया था। हालांकि मैंने कम्युनिटी के माध्यम से साथ ही जो है अपने टेलीग्राम चैनल पे, उसके अलावा जो है उस वीडियो के नीचे जो है कमेंट सेक्शन में भी मैं उसका लिंक डाल दिया था, तो आप लोग वहाँ से जो है देख लिए होंगे। और हम अब बात कर लें अगर सीएमपी कॉलेज की, जिसे हम चौधरी महादेव प्रसाद डिग्री कॉलेज बोलते हैं, तो काफ़ी लोगों का ये कमेंट था कि इसमें जो है फ़ी कितनी लगेगी, किस यानी कोर्स के लिए कितनी फ़ी लगेगी, साथ ही इसमें जो है सीटों की संख्या कितनी है। तो इसके बारे में आपको अपडेट कर देता हूं, जिससे कि जो भी एडमिशन लेना चाहते हैं उन्हें थोड़ा कंफर्म हो जाए कि हाँ मुझे एडमिशन लेना है या नहीं लेना है। तो उसके बारे में आपको तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि चौधरी महादेव प्रसाद डिग्री कॉलेज, जिसे शॉर्ट फॉर्म में आप लोग जो है CMP बोलते हैं, तो उसका जो सीट्स और फी स्ट्रक्चर है कुछ इस प्रकार से है। तो ये मैंने जो है केवल यूजी का मैं आपको बता रहा हूँ, जैसे बीए, Bsc, bcom और एलएलबी का। तो बीएससी अगर मैथ की बात करें तो इसमें जो टोटल सीटें हैं तीन सौ सैंतालीस और जो फी है सत्रह सौ बीस रुपये। और वहीं पे हम बात कर लें बीएससी बायो की तो टोटल सीटें हैं सीटें हैं पाँच सौ सोलह और जो फीस है उन्नीस सौ बीस रुपये। और वहीं पे बीकॉम की बात कर लें तो पाँच सौ उनतालीस सीटें हैं और फी जो है आपकी तेरह सौ बीस रुपये। और बीए की अगर हम बात करें तो यहाँ पे जो टोटल सीटें हैं अट्ठाईस सौ अस्सी, क्योंकि बीए में हर एक जगह सबसे ज़्यादा सीटें होती हैं, क्योंकि ज़्यादा स्टूडेंट जो है बीए में ही एडमिशन लेते हैं। तो यहाँ पे जो आपकी फ़ीस है वो तेरह सौ बीस रुपये प्लस दो सौ रुपये है आपका प्रैक्टिकल सब्जेक्ट का। उसके अलावा एलएलबी की अगर हम बात कर लें तो एलएलबी में आपकी टोटल जो है CMP में तीन सौ सीटें हैं, जिसमें कि आपकी फ़ीस जो है अट्ठारह सौ चौदह प्लस सौ रुपये जो है इनरोलमेंट फ़ी है। तो ये आपके जो है CMP की जो है फ़ी स्ट्रक्चर और जो है सीट की डिटेल है। बाकी इसके कट ऑफ के बारे में जो भी जानकारी है मैंने आपको बता दिया था। बाकी नेक्स्ट कट ऑफ जारी होगी तो शाम को आपको प्रोवाइड कर दी जाएगी। अब मैं जो नेक्स्ट अपडेट बता रहा हूँ वो है जगत तारन गर्ल्स डिग्री कॉलेज के लिए, जो कि Allahabad University का ये भी एक एफिलिएटेड कॉलेज है। तो यहाँ पे जो यानी कि यानी गर्ल्स स्टूडेंट बीए या फिर बीकॉम में एडमिशन लेना चाहती हैं तो इनका जो है जो सेकेंड फेज का ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन है वो शुरू हो चुका है। आपको पता होगा कि 22 तारीख से लेके जो है 24 तारीख तक ये रजिस्ट्रेशन चलेगा। आप जो है इसे इसके एडमिशन पोर्टल से जाके आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। आपको इस कट ऑफ को फॉलो करना होगा और जो रजिस्ट्रेशन करना होगा, आज जो है 24 तारीख है, आज आपको ग्यारह बज के उनसठ मिनट यानी शाम को, रात को जो है बारह बजे से आपको पहले पहले अपना रजिस्ट्रेशन कर लेना है। तो ये जो है आपका बीए का कट ऑफ है। सेम इसी प्रकार से जो है बीकॉम का भी कट ऑफ जो है दिया गया है रजिस्ट्रेशन करने के लिए। तो अगर जो है आप इस कट ऑफ से मैच करते हैं तो आप रजिस्ट्रेशन करके आप अपनी काउंसलिंग प्रक्रिया जो है कर लेते हैं।
अब हम बात पूरी कर सकते
सीट्स एनालिसिस की। सीट्स एनालिसिस का मतलब जो करंट टाइम में आपकी काउंसलिंग चल रही है, तो काफ़ी लोगों का ये कन्फ्यूजन रहता है कि अब मेरी कट ऑफ जारी होगी या नहीं होगी। ईडब्ल्यूएस के कैंडिडेट अपना सोचते हैं, ओबीसी का अपना सोचते हैं, एससी का अपना सोचते हैं, बाकी जनरल वाले अपना सोचते हैं कि अब मेरी नेक्स्ट कट ऑफ आएगी या नहीं आएगी, मुझे वेट करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। तो मैं आपको बता दूं कि जो आपकी कट ऑफ जारी होती है सबसे पहले कुछ इस प्रकार से, जैसे 180 एंड एबव ऑल कैटेगरी के लिए। तो इसका मतलब ये होता है कि ये 180 जो कट ऑफ है सभी कैंडिडेट के लिए है, चाहे वो जनरल हो, ओबीसी हो, ईडब्ल्यूएस हो, एससी हो, सभी के लिए है। तो सबसे पहले इस हिसाब से आपकी जो है यानी कि काउंसलिंग कराई जाती है, सीटें जो है फुलफिल कराया जाता है उन सीटों को। लेकिन जब क्या होता है कि जब आपकी लगभग लगभग जनरल की सीट्स फुल हो जाती हैं तब आपकी कट ऑफ जो जारी होती है कुछ इस प्रकार से, ओबीसी ईडब्ल्यूएस और एससी, यानी कि सभी की अलग अलग कट ऑफ जारी होने लगती है। तो इसका मतलब ये होता है कि आपकी लगभग लगभग जनरल की सीट्स फुल हो चुकी है, अब आपकी जनरल की कट ऑफ जारी होने का चांस नहीं है। और हाँ, अगर ऐसे में आपका ओबीसी का भी जो है कट ऑफ नहीं आ रहा है तो इसका मतलब ये है कि आपका जो आल जो यानी कि आल के लिए कट ऑफ निकाला गया था उसी में ओबीसी की भी यानी कि ओबीसी की भी जो है सीट्स लगभग फुल हो गई। सेम उसी प्रकार से आप ईडब्ल्यूएस का भी मान के चलिए, अगर उसमें नहीं सीटें फुल होती हैं तब उसका अलग से जो है कट ऑफ निकाला जाता है। सेम इसी प्रकार से आपका एससी के लिए है और लास्ट में जो है आपका एसटी कैंडिडेट का होता है। बाकी जब सीटें जो हैं कहने का मतलब अगर रह जाती हैं तो एसटी की जो सीटें रहती हैं वो लगभग लगभग एससी में जो है किसी किसी कॉलेज में जो है एससी में जो है कन्वर्ट कर दी जाती हैं, यानी कि एसटी की अनुसूचित जनजाति की सीटों पे जो है अनुसूचित जात के कैंडिडेट एडमिशन ले सकते हैं। तो इस प्रकार से जो है आप अपनी जो है कट ऑफ का एक अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आपकी नेक्स्ट कट ऑफ रिलीज होगी या नहीं होगी। और बाकी जो भी अपडेट होगा आपको जो है शाम तक प्रोवाइड कर दिया जाएगा। तो इसलिए वीडियो को लाइक करिए, साथ ही अपने फ्रेंडों के साथ शेयर करिए।